परिजए बच्चो आप जानते हैं बहुत समय पहले लोग किस तरह चीजों की लंबाई नापा करते थे? वो चीजों की लंबाई अपनी हथेली, अपने हाथ या अपने कदमों से नापते थे पर इन तरेकों से सही परिणाम नहीं मिलते थे आज हम पैमाने, मैट्रिक स्केल और मेजरिंग टेप यानी फीते का इस्तेमाल करते हैं ताकि चीजों की सही लंबाई और मुचाई नाप सकें आईए स्केल यानी पैमाने का सही इस्तेमाल करना सीखें आउ सीखें पैमाने का इस्तेमाल करके चीजों की लंबाई मापना मीटर और सेंटिमीटर में लंबाई मापना मीटर और सेंटिमीटर के बीच का संबंद समझना मुझे चार सेंटिमीटर लंबा कागस चाहिए तो मैं ये लंबाई नापने के लिए क्या इस्तेमाल करूँगा? हाँ, आपने ठीक कहा पैमाने से ही लंबाई सही सही नापी जा सकेगी आपको पैमाने पर कई विभाजन नजर आएंगे कुछ लाईने छोटी होंगी, तो कुछ लंबी लंबी लाईने संख्याओं को सेंटिमीटर में दर्शाती है दो लंबी लाईनों के बीच छोटी लाईने सेंटिमीटर के विभाजन को दर्शाती है अब हम पैमाने यानि सकेल को समझना सीखेंगे उधारन के लिए ये दो सेंटिमीटर है ये आधा सेंटिमीटर है इसी तरह ये साड़े चार सेंटिमीटर है लंबाई मापना रुकू अलग-अलग चीजों की लंबाई मापना चाहता है क्या आप उसकी मदद करेंगे? हर चीज़ पर क्लिक करके उसकी लंबाई मापो रूलर या पैमानों की एकिसमे पैमाने अलग-अलग लंबाईयों के होते हैं यहां जो पैमाना दिख रहा है वो 15 सेंटिमेटर तक की लंबाई का हो सकता है दूसरा पैमाना 30 cm तक की लंबाई नाप सकता है पर कोई पैमाना हर चीज़ को नहीं नाप सकता किसी पैमाने का इस्तिमाल सिर्फ कम लंबाई वाली चीज़ों को नापने के लिए ही किया जाता है जैसे की पैंसिल, स्टिक यानी चड़ी, नोटबुक, डस्टर, कंगी, इत्यादी लंबी चीज़ों को नापने के लिए मेजरिंग टेप यानी फीते का इस्तिमाल किया जाता है रूपान तरण आपकी माताजी कमीस का कपड़ा खरीदने के लिए बाजार में है क्या दुकानदार किसी पैमाने से कमीस का कपड़ा नाप सकता है हाँ, नाप सकता है पर ये काम इस तरह ज्यादा मुश्किल हो जाएगा और इसमें ज्यादा वक्त भी लगेगा तो वो इसे मेट्रिक टेप से नापता है इसमें कम मिहनत और कम समय लगेगा एक मीटर सौ सेंटी मीटर के बराबर होता है मीटर और सेंटी मीटर हम किसी अलमारी की उंचाई मेजरिंग टेप का इस्तेवाल करके नाप सकते हैं अलमारी की उंचाई दो सो सेंटी मीटर है इसलिए हम कह सकते हैं कि अलमारी की उंचाई दो मीटर है इसी तरह वाकिंग स्टिक छड़ी की लंबाई सौ सेंटी मीटर होती है यानि ये एक मीटर लंबी होती है आईए अलग अलग चीजों की लंबाई की तुलना करें कुछ चीजों की लंबाई मीटर में होती है जबकि कुछ चीजें इतिनी चोटी होती है कि उन्हें केवल सेंटी मीटर में ही मापा जाता है किसी ब्रेट की लंबाई सेंटी मीटर में व्यक्त की जाती है माचिस की लंबाई सेंटी मीटर में व्यक्त की जाती है कूदने वाली रसी यानि skipping rope की लंबाई मीटर में बताई जाती है बस की लंबाई मीटर में व्यक्त की जाती है हमने क्या चर्चा की? हम लंबाई मापने के लिए ruler यानि पैमाने, metric scale और measuring tape का इस्तिमाल करते हैं चोटी चीजों की लंबाई मापने के लिए ruler का प्रियोग किया जाता है लंबाई को centimeter और meter में मापा जा सकता है एक meter का मतलब है 100 centimeter